ओम नमेशिवाय ओम नमेशिवाय दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है आपको सुबह उटकर किसका मुँ देखना चाहिए जिससे आपका पूरा दिन शुब मंगल और बहुत ही शानदार भी थे क्योंकि सुबह की शुरुवात ही हमारे पूरे दिन की दिशा और निर्देशन को बताता है कि आज का दिन हमारे साथ क्या क्या चीज़े सकारतमक होने वाली है क्योंकि हमारे पास सिर्फ 24 घंटे होते हैं जीने के लिए बाकी भविशे हैं बाकी भूत हैं वर्तमान जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ आज का दिन है तो इसके सुरुवात में हमें किसका मूँ देखना चाहिए और क्या करना चाहिए अगर आपको यह जान लेंगे तो शायद आपको बहुत सारे फाइदे मिल सकते यह कई सारे जातकों ने इस प्रयोग को प्योग में लाया है और उन्हें साथ दिन, आठ दिन के अंदर एक सकारात्मक, बहुत ही जादा सकारात्मक फाइदा मिला है सबसे पहले आपको कभी भी सुबह उटकर खुद का मूँ नहीं देखना चाहिए बहुत से जातकों कि और शायद आपकी भी आदत होगी अगर आपकी या आदत है कि हाँ आप सुबह उटकर खुद का मूँ देखते हैं तो कमेंट से मुझे ज़रूर बता है खुद का मूँ कभी ना देखें ये गलती बहुत से जातक करते हैं पर ये आप कभी न करें। दूसरी जाओदानी ये रखना है कि बहुत सारे जातक सुबह उठते ही एकदम से उठ जाते हैं, कभी वी एकदम से न उठे, करवट ले और शांती के साथ उठे, क्योंकि वही से हमारा पूरा माइंड सेटप डेवलप होता है, क्योंकि एकडम हड लिएंग्रेदन हैं कि अब अबी तक आपने चेनल को सब्सक्राइब से आप नहीं जुड़े हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें चैनल से जुड़ें कमेंट में भोलेनात कोई एक नाम लिखे यादर अगर अपनी कुण्डिक आलसिस आप हम से करवाना चा का अगर आप चहरा सुबहर से देखते हैं तो दोस्तों आपके नो के नो ग्रजों है कभी आपको नेगेटिव इंपक्त नहीं देंगे दूसरा है भगवान क्रश्ण और राधा की वो मनमोग तस्वीर जो आपको बहुत ही शान्ती में हसूस करा है अपने कमरे में जरूर वाली है तीसरा है अपने गुरू के अपने गुरुदेव के तो गुरुदेव की तस्वीर भी आप अपने कमरे में लगा कर देख सकते हैं या अपने मोबाइल में देख सकते हैं ओमने मेश्चा